नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। साथियों, आप सभी लोगों के समक्ष में एक और नई वीडियो लेके आ गया हूँ उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत हाल फिलहाल में जारी किए गए कुछ नए महत्वपूर्ण भर्ती विज्ञापन के संबंध में। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, हमारे चैनल के माध्यम से उत्तराखंड शिक्षा विभाग की हर एक लेटेस्ट अपडेट के नोटिफिकेशन कोशिश की जा रही है कवर करने की। इसी क्रम में अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को जरूर प्रेस कर दें, साथ में पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर हिट कर दें। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे।
सर्वप्रथम जो आपका पहला भर्ती विज्ञापन रिलीज किया गया है power transmission corporation of Uttarakhand limited PTCUL के अंतर्गत रिलीज किया गया। जी हाँ, 21 फरवरी 2023 की डेट में विज्ञापन प्रकाशित करने के संबंध में एक नोटिफिकेशन व पत्रांक जारी किया गया, जिसके अंतर्गत जानकारी दिया गया है कि कृपया उपरोक्त विषय उत्तराखंड राज्य में प्रकाशित होने वाली यहाँ पर न्यूज़पेपर की जानकारी दिया गया है। और इसमें जानकारी बताया गया कि 22 फरवरी 2023 के संस्करण में मानव संसाधन एवं प्रशासनिक विभाग पिटकुल देहरादून में मैनेजमेंट ट्रेनी एवं कंपनी सचिव पिटकुल देहरादून कार्यालयों में कंपनी सचिव ट्रेनी रखने जा रखे जाने के संबंध में संलग्न प्रारूप के अनुसार विज्ञप्ति प्रकाशित करवाने हेतु आवश्यक कार्रवाई करने का कष्ट करें। अगर विज्ञप्ति की अगर हम बात करें, अगर मैं नोटिफिकेशन की बात करूं तो power transmission corporation of Uttarakhand limited के अंतर्गत आपको इस तरीके से नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। मैनेजमेंट ट्रेनी एचआर में आपका टू पोस्ट हैं एंड नंबर ऑफ पोस्ट आपका कंपनी सेक्रेटरी के लिए एक पद रखा गया है। Power transmission corporation of Uttarakhand limited required to management trainee HR for one year training and one आपका कंपनी सेक्रेटरी ट्रेनिंग के लिए 12 से 15 मंथ के लिए आपका ये ट्रेनिंग पीरियड रहेगा। ठीक है, एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट की बात करें फॉर मैनेजमेंट ट्रेनिंग एचआर के लिए बताया गया है the candidate have pass two year regular course PG DHR and MSW and MBA HR. For company secretary trainee candidate posing C S executive and C S professional examination pass certificate conduct by I C S I is eligible as per the guideline of the Institute of Company Secretary of India New Delhi. Stipend की बात करें, बहुत ही मिनिमम स्टाइपेंड दिया गया है ट्रेनीज को। The selected candidate shall be pay stipend of rupees eight thousand per month और only those candidate fulfill the eligibility criteria apply with uh, full biodata along with the self-attached photocopy of qualification certificate copy and domicile certificate in an envelope marked as application for the management trainee HR, CS trainee as applicable through speed post, registered post by hand to reach on the before 15 March 2023 by 5 PM on the following address: Director HR PTCUL Vidyut Bhavan near ISBT crossing Majra Uttarakhand. देखिए, कहीं ना कहीं मैं इसे उत्तराखंड और प्रदेश का दुर्भाग्य मानूंगा कि एक प्रशिक्षित युवा को एज अ ट्रेनी इतनी कम स्टाइपेंड प्रोवाइड करवाई जा रही है। बहुत ही मिनिमम स्टाइपेंड है। अगला जो आपका भर्ती विज्ञापन रिलीज़ किया गया है national institute of technology Uttarakhand के अंतर्गत रिलीज़ किया गया है। इसका नोटिफिकेशन आप चेकआउट कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट से। जानकारी के लिए आपके साथ साझा कर दें कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान उत्तराखंड के अंतर्गत आपका श्रीनगर परिसर के लिए बताया गया है और राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान श्रीनगर जिला पौड़ी गढ़वाल के लिए बताया गया। अधिसूचना जारी किया गया। Official website and email ID की जानकारी स्क्रीन पर दी गई है। अधिसूचना है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान उत्तराखंड द्वारा निम्नलिखित सलाहकार पदों पर अनुबंधन के आधार पर पात्र अभ्यर्थियों से ऑफलाइन आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। ऑफलाइन मोड में आपके एप्लीकेशन फिल होंगे। ऑलराइट, विज्ञप्ति संख्या यहाँ पर गिवन है आपके पास। सलाहकार प्रोक्योरमेंट के लिए इसमें सलाहकार ऑडिट, सलाहकार कंस्ट्रक्शन और सलाहकार ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट के लिए पद रखे गए हैं। जानकारी के लिए बता दें कि इच्छुक अभ्यर्थी हैं जो उक्त पदों के लिए शैक्षिक योग्यता, अनुभव, आयु सीमा, आवेदन ऑफलाइन प्रस्तुत करने की जो अंतिम तिथि आदि के लिए विस्तृत विवरण आप इसके लिए संस्थान के official website W W dot N I T U K dot A C dot in का अवलोकन करें। साथ ही किसी भी प्रकार की परिशिष्ट शुद्धि पत्र संस्थान के ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध होगी। अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि वे नियमित रूप में संस्थान के वेबसाइट का अवलोकन करें। और जानकारी के लिए आपके साथ ये भी साझा कर दें, जिन भी अभ्यर्थियों ने अभी तक हमारा Telegram group link in description है, साथ ही फेसबुक ग्रुप का भी लिंक इन डिस्क्रिप्शन है, अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो जरूर ज्वाइन करें। बिकॉज होता क्या है, आप सभी लोगों का अगर बिजी शेड्यूल है तो हमारे टेलीग्राम के माध्यम से और फेसबुक ग्रुप के माध्यम से उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत कोशिश किया जा रहा है कि हर एक सरकारी, गैर सरकारी, डेपुटेशन बेस्ड हो, प्रतिनियुक्ति के आधार पर जितने सारे महत्वपूर्ण भर्ती विज्ञापन प्रदेश भर में जारी किए जा रहे हैं, कोशिश किया जा रहा है कि आपको टेलीग्राम और फेसबुक ग्रुप के माध्यम से भी सही समय पर सही जानकारी साझा किया जाए, वो सही एनालिसिस के साथ यूट्यूब के माध्यम से भी आपके साथ जानकारी वो शेयर की जा रही हैं। नेक्स्ट NIT के अंतर्गत जो ऑफिशियल रिक्रूटमेंट रिलीज किया गया है उसके बारे में भी डिस्कशन कर लेते हैं, जिसे आप ऑफिशियल वेबसाइट से चेकआउट कर सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट नंबर एंड 20 फरवरी 2023 की डेट में पब्लिश किया गया है। रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन एप्लीकेशन इनवाइट किए गए Indian national retired from IITs, NITs, IMS and other central funded institution, central state government office and PSU, PSBS and MNCS extra for appointment as consultant procurement, consultant audit, consultant construction and consultant trainee and placement. Candidate should apply on the enclosed application form with enclosure along with certificate document service recorded. The person who full, uh, fill the eligibility criteria and are willing to offer their service as a consultant one each in the area of procurement, audit, construction and, uh, training and a placement related service may submit their duly filled in application with all enclosure along with a copy of PPO on the before 21st March 2023 up to 5:30 PM to the following address. The envelope containing the application should be superscribed as the application for the post of consultant. यहाँ पर आपके पास एड्रेस की जानकारी स्क्रीन पर मेंशन किया गया है। कंसल्टेंट प्रोक्योरमेंट के लिए वन पोस्ट है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन या एसेंशियल एंड डिजायरेबल क्वालिफिकेशन की बात करें एसेंशियल दिया गया bachelor degree in any discipline from the recognise university और इंस्टीट्यूट। एक्सपीरियंस है ten to fifteen year of administrative experience in the NITs, IITs, IIMs and other central funded institution, central state government office, PSU, PSBS and uh, MNC extra at an appropriate level with experience in a procurement related matter. Age limit आपका up to 70 year only. Consultant audit के लिए वन पोस्ट है। Bachelor degree in any discipline from the recognized university and institute. At least अगर आपके पास 10 से 15 साल का एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस है इन द इंस्टीट्यूशन मेंशन किए गए हैं। एज अगर आपका अप टू 70 ईयर है ओनली। कंसल्टेंट कंस्ट्रक्शन के लिए वन पोस्ट है। बीटेक एंड बी अगर आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में है किसी भी recognise university and institute and college के अंतर्गत आप एलिजिबल है। डिजायरेबल की बात करें, मास्टर डिग्री है कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी एंड मैनेजमेंट और कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट और सिमिलर नॉमेनक्लेचर। एक्सपीरियंस दिया गया है एटलीस्ट ट्वेंटी ईयर का एक्सपीरियंस है in construction project reputed and should have worked as a head civil work GM civil in the central PSU. All right, इसके लिए बताया गया है यहाँ पर स्क्रीन पर age limit up to seventy year है, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। कंसल्टेंट ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट के लिए वन पोस्ट है, बीई बीटेक डिग्री और MBA degree relevant field with first class equivalent grade six point five in ten point scale and consistent excellent academic record. Desirable MBA और पीजी डिप्लोमा एटलीस्ट अगर आपके पास फाइव टू टेन ईयर का एक्सपीरियंस है। एज लिमिट की बात करें अप टू सेवेंटी ईयर। कंसल्टेंट के लिए scope of work and job responsibility mention किया गया है। कंसल्टेंट प्रोक्योरमेंट के लिए, कंसल्टेंट ऑडिट, कंसल्टेंट कंस्ट्रक्शन के लिए, कंसल्टेंट ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट के लिए। जनरल इंस्ट्रक्शन स्क्रीन पर मेंशन किया गया है। Eligibility criteria, computer literacy, communication and drafting skill, terms of appointment mention किया गया है, मेथड ऑफ सिलेक्शन, रेमुनरेशन दिया गया है and drawal of pension, house rent allowances, transport allowances, other allowances, leave, TA DA, restriction, working hour and confidentiality of data and document के बारे में, conflict of interest, NIT Uttarakhand reserve the right as follow. Screen पर मेंशन किए गए हैं टैक्स डिडक्शन ऑफ सोर्स, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें, इस तरीके से कुछ आपको आवेदन का प्रारूप देखने को मिलेगा। डेट ऑफ बर्थ आपका जो एज ऑन आपका रहेगा ट्वेंटी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस। इसका जो पीडीएफ है एप्लीकेशन का प्रारूप संबंधित हमारे टेलीग्राम ग्रुप उत्तराखंड ओपन, साथ ही Facebook group Uttarakhand open learn पर भी अवेलेबल है। जिन भी कैंडिडेट्स ने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन है, आप सभी अभ्यर्थी ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट जो भर्ती विज्ञापन आपका रिलीज किया गया है RVNL के अंतर्गत रिलीज किया गया है। जी हाँ, रेल विकास निगम लिमिटेड के अंतर्गत रिलीज किया गया है। और इससे पहले उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत RVNL के अंतर्गत जितने सारे महत्वपूर्ण भर्ती विज्ञापन प्रीवियस भी हमने कोशिश करी है कवर करने की, इसी क्रम में 21 फरवरी 2023 की डेट में एक वैकेंसी नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। और जानकारी के लिए आपके साथ साझा कर दें, ये आपका पद रहेगा और लोकेशन आपका ऋषिकेश के लिए रखा गया है। ऑर्गेनाइजेशन दिया गया है रेल विकास निगम लिमिटेड RVNL।
Title and number of post की बात करें तो वन पोस्ट है जनरल मैनेजर इलेक्ट्रिकल के अंतर्गत। लोकेशन की बात करें ऋषिकेश आपका प्लेस ऑफ पोस्टिंग रहेगा। एंड ड्यूरेशन की बात करें तो three year subject to government approval for for exemption to RVNL from the rule of immediate absorption. Service department यहाँ पर A R S double E electrical engineering department रखा गया है। टर्म्स ऑफ अपॉइंटमेंट ये आपका डेपुटेशन बेस पे रहेगा। एज बताया गया है बिलो 56 ईयर आप आवेदन कर सकते हैं। स्केल ऑफ पे दिया गया है parent pay plus deputation allowances. Experience की बात करें preference will be given to the candidate having experience of the working in a construction organisation. Minimum eligibility की बात करें जनरल मैनेजर के लिए इलेक्ट्रिकल में लेवल 14 का पे ग्रेड रखा गया है, जिसमें कि एक लाख बीस हज़ार से लेकर टू लाख एटी थाउजेंड तक आपको रेमुनरेशन और इमोल्यूमेंट और सैलरी देखने को मिल सकती है। Officer of electrical engineering department holding substantively and post is analog grade CDA, IDA और post in level 13 CDA having 17 year service in a group A और post carrying grade A IDA E seven rupees दिया गया है one lakh to two lakh sixty thousand for four year. Note दिया गया है cut off date of age eligibility would be renewed as on closing date of vacancy notice. Official website की जानकारी दिया गया है। क्लोजिंग डेट इसकी thirty day from the date of issue mention किया गया है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जिन्हें आप रीड आउट कर सकते हैं। बात करें प्रिस्क्राइब परफॉर्मा संबंधित for the submission of application on deputation basis, तो इस तरीके से आपको कुछ आवेदन पत्र का प्रारूप देखने को मिल जाएगा जो कि हमारे टेलीग्राम ग्रुप उत्तराखंड ओपन साथ ही Facebook group Uttarakhand open learn पर भी अवेलेबल है। नेक्स्ट अगर हम भर्ती विज्ञापन की बात करें जो जारी किया गया है, विज्ञप्ति है आपका कार्यालय सहायक निदेशक डेयरी विकास विभाग उत्तराखंड चंपावत के अंतर्गत 22 फरवरी 2023 की डेट में विज्ञप्ति व विज्ञापन रिलीज किया गया है। पत्रांक आप चेकआउट कर सकते हैं। पशु चिकित्सक पद एक अनुसूचित जाति आरक्षित हेतु विज्ञप्ति दुग्ध संघ चंपावत को जिला योजना 2022-2023 के अंतर्गत निम्नानुसार पशु चिकित्सक संविदा की आवश्यकता है। पद का नाम पशु चिकित्सक है। संविदा के लिए रिक्त पदों की संख्या की अगर हम बात करें एक है। आरक्षित वर्ग में अनुसूचित जाति के लिए तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया गया शैक्षिक योग्यता भारत के किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से अगर आपने BVSc and AH degree एवं पशु चिकित्सा परिषद में पंजीकरण है आप। नेक्स्ट बताया गया पद पर नियुक्ति पूर्ण रूप से अस्थायी संविदा के आधार पर होगी। नेक्स्ट बताया गया मानदेय आपको तीस हजार रुपये प्रति माह एवं रुपीज चार हजार प्रति माह इंसेंटिव भी दिया जाएगा। ऑल राइट, संविदा अवधि आपका इकतीस मार्च 2023 तक आवश्यकता अनुसार संविदा की अवधि इसे आगे भी बढ़ाया जा सकता है। आवेदन की जो अंतिम तिथि बताई गई है छब्बीस फरवरी 2023 व साक्षात्कार की जो डेट बताई गई है अट्ठाईस फरवरी 2023 बताई गई है। तो आपको जल्द से जल्द इसके लिए आवेदन करना है और इच्छुक अभ्यर्थी किसी भी कार्य दिवस में संविदा शर्तें दुग्ध संघ चंपावत से प्राप्त कर सकते हैं एवं प्रबंधक दुग्ध संघ चंपावत जूप पटवा चंपावत के नाम से कोरियर रजिस्टर्ड डाक अथवा email ID Champawat D U S S at the rate Gmail dot com के माध्यम से अपना आवेदन प्रेषित कर सकते हैं।
अगला जो भर्ती विज्ञापन रिलीज किया गया वो इंपॉर्टेंट है, LBSNAA के अंतर्गत रिलीज किया गया है। जी हाँ, जानकारी के लिए आपके साथ साझा कर दें, Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration LBSNAA Mussoorie के अंतर्गत ये भर्ती विज्ञापन रिलीज किया गया। ऑफिशियल वेबसाइट की जानकारी स्क्रीन पर मेंशन किया गया, ईमेल आईडी की जानकारी भी मेंशन किया गया है। 6 फरवरी 2023 की डेट में नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। हालांकि ऑफिशियल वेबसाइट पर 7 फरवरी 2023 की डेट में प्रदर्शित किया गया है और इसके लिए आप 17 अप्रैल 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। वैकेंसी सर्कुलर में जानकारी दिया गया है, these vacancy are reserve for schedule tribe candidate only, ST candidate ही इसके लिए आवेदन करने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। सब्जेक्ट है inviting nomination for filling of various post through permissible proper channel. Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration LBSNAA and attach office of the Department of Personnel and Training, Ministry of Personnel, Public Grievances and Pension is a central training institute for training of all India served as other service group A located at Mussoorie, District Dehradun, Uttarakhand. The LBSNAA invite application, uh, from willing and eligible candidate for filling up the vacancy mentioned below. Administrative officer के लिए 1 पोस्ट है डेपुटेशन बेस पर। क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट की बात करें, general central service group B gazette ministerial के अंतर्गत पे मैट्रिक्स लेवल आपका 7 सीपीसी रखा गया है, जिसमें 44,900 से लेके 1,42,400 रुपये आपको वेतनमान देखने को मिलेगा। D A H R A and other all allowances as admissible under the central government order from the time to time. Training allowances की बात करें, नॉट एप्लीकेबल है। Eligibility condition of for deputation based है। Officer of the central government who are, यहाँ पर इंस्ट्रक्शन मेंशन किए गए हैं, तो ये सारी जॉब आपकी डेपुटेशन बेस पर ही देखने को मिलेंगी। The maximum age limit for appointment by deputation absorption shall not be exceeding 56 year as on the closing date of recipient of application. कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जिन्हें आप रीड आउट कर सकते हैं। अगला जो पद जारी किया गया है असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए 1 पोस्ट डेपुटेशन बेस्ड है। Method of appointment, classification of post आपका general central service group B के अंतर्गत है, लेवल 7 का वेतनमान है और ट्रेनिंग अलाउंसेस के बारे में जानकारी दिया गया है। एलिजिबिलिटी कंडीशन फॉर डेपुटेशन संबंधित जानकारी स्क्रीन पर मेंशन किया गया है। अगला पद आपका असिस्टेंट के लिए 1 पोस्ट डेपुटेशन बेस्ड पे है। क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट की अगर हम बात करें, general central service group B non gazetted ministerial के अंतर्गत लेवल 6 का आपको वेतनमान रखा गया है। 7 सीपीसी के अकॉर्डिंग 35,400 से लेके 1,12,400 रुपये पे मैट्रिक्स है और D A H R A and other all allowances as admissible under the central government order from time to time. Training and allowances not applicable है। Eligibility condition for deputation basis की जानकारी स्क्रीन पर मेंशन किया गया है। अपर डिवीजन क्लर्क के लिए भी 1 पोस्ट है डेपुटेशन बेस पर। क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट दिया गया है। General central service group C non gazetted ministerial level 4 का 7 सीपीसी का अकॉर्डिंग वेतनमान रखा गया है। 25,500 से लेकर 81,100 रुपये पे मैट्रिक्स दिया जाएगा and D A D A H R A and other all allowances की जानकारी दिया गया है। ट्रेनिंग अलाउंसेस की जानकारी दिया गया है, not applicable. Eligibility condition for the deputation संबंधित जानकारी व जनरल इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। पे एंड अदर अलाउंसेस के बारे में जानकारी दिया गया है और किस तरीके से फॉर्म फिल करना है अनेक्शर के बारे में बताया गया है।
और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। छः फरवरी 2023 की डेट में ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है। सत्रह एंड अप्रैल 2023 तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बायोडाटा एंड करिकुलम वेटाई परफॉर्मा की बात करें तो सबमिट टू लबासना मसूरी, इसका एप्लीकेशन का प्रारूप आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप उत्तराखंड ओपन, साथ ही Facebook group Uttarakhand open learn पर अवेलेबल है। जिन भी कैंडिडेट्स ने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो जरूर ज्वाइन करें, लिंक इन डिस्क्रिप्शन है। अगला जो भर्ती विज्ञापन रिलीज़ किया गया था, पहले रिलीज़ कर दिया गया था दो फरवरी 2023 की डेट में। मैंने इसकी एक कंप्लीट वीडियो आप सभी लोगों के साथ पहले भी शेयर करी है। जानकारी के लिए आपके साथ साझा कर दें कि वीर चंद्र सिंह गढ़वाली उत्तराखंड औद्योगिक एंड वानिकी विश्वविद्यालय के अंतर्गत आपका प्रतिनियुक्ति के आधार पर अलग अलग विभाग के अंतर्गत पद रखे गए हैं और उपनिदेशक निर्माण एवं संयंत्र के अंतर्गत पद है, उप वित्त नियंत्रक के अंतर्गत, चिकित्सा अधिकारी के अंतर्गत, चिकित्सा अधिकारी, लेखा अधिकारी, सहायक निदेशक, फॉर्म व प्रशासनिक अधिकारी, अवर अभियंता, अवर अभियंता विद्युत एवं व्यक्तिगत सहायक लेखाकार, सहायक कुल सचिव, सहायक लेखाकार के अंतर्गत प्रतिनियुक्ति के आधार पर ये पदों पर भर्ती विज्ञापन रिलीज किया गया है। तो जो भी इच्छुक सरकारी कार्मिक हैं, अधिकारी हैं, अगर आप पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए जो अंतिम तिथि रखी गई है एक मार्च 2023 से पहले आपको आवेदन करना है।
आज की इस वीडियो के अंतर्गत इतना ही। मिलते हैं जल्द आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल पर बने रहिए। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर हिट करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।